हाई, मैं डॉक्टर मुकुल साल्दी, तेज क्लिनिक करनाल में आपका स्वागत करता हूँ मैं एक सेक्शल हेल्थ कोच और आयरवेदिक डॉक्टर हूँ और मेरे को स्वाई साल का एक्सपीरियंस है तो इसके लिए हम आपको ये बता दें कि जो भी आपकी जानकरी है, वो हम बिल्कुल confidential रखते हैं किसी के साथ भी शेयर नहीं होती और बार कोड़िड होती है, जो भी आपकी जानकरी है जो भी आपकी डिटेल्स हैं, वो सिर्फ मेरे को ही अवेलेबल है मैं ही उसको उपन करके देख सकता हूँ और किसी के साथ भी शेयर नहीं की जा सकती दूसरा सवाल अकसर जो लोग पूछते हैं, वो ये है कि हमें अराम कितनी देर में लगने लगेगा वो आपकी प्रॉबलम के उपर डिपेंड करता है आम तोर पे 2-4 दिन से लेके 5-7 दिन के बीज में आराम लगना शुरू हो जाता है हमारा जो ट्रीटमेंट है आम तोर पे 1-2 महिने चलता है और उसके बाद आपको आम तोर पे ट्रीटमेंट लेने की जुरुरत नहीं बढ़ती तीसरा स्वाल जो बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि क्या ये ट्रीटमेंट पर्मनेंट रहेगा तो उसमें ये मेरा अंसर ये है कि जो आपको मैं इस्ट्रक्शन देता हूँ जिन चीजों का ध्यान रखने के लिए बोला जाता है चाहे वो आपके रहने सेने का हो चाहे वो खाने पीने का हो उस चीजों का ध्यान रखेंगे अगर तो आपका ट्रीटमेंट जो है वो पर्मनेंटली हो जाएगा चौसा कॉस्चन ये बूचते हैं लोग कि क्या हम बिना दवाई के घर बेठे ठीक हो सकते हैं तो इसका अंसर भी हाँ है अगर आप अपने lifestyle में अच्छी changes लाते हैं, regular exercise करते हैं, नीन का ध्यान रखते हैं, अपने खान पीन का ध्यान रखते हैं खान पान में भी आपकी में बहुत सारी help कर सकता हूँ क्योंकि मैं एक certified nutritionist भी हूँ का कोई side effect है, तो मैं आपको ये बता दू कि हमारे treatment का कोई भी side effect नहीं है मैं पिछले 26-27 साल से इन दवाईयों का इस्तेमाल कर रहा हूँ और किसी भी patient को कोई problem कभी आई नहीं है अगला question आम तोर पर जो पूछा जाता है मेरे से वो ये होता है कि क्या lifestyle का कोई role है आपकी sexual health में तो उसका answer है कि अगर आप lifestyle अच्छा रखते हैं तो आपको usually किसी प्रकार की performance issues आते ही नहीं है mostly जो performance issues है वो lifestyle खराब होने की वज़ा से होते हैं तो आपको अपनी जीवन शैली में परिवर्तन करने चाहिए आपको खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए आपको नीन पूरी लेने चाहिए आपको exercise regular करने चाहिए अगर इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बहुत सारी problems जो हैं उनसे आप बच सकते हैं एक और question बड़ा मेरे से commonly पूछते हैं लोग हमें पता कैसे चलेगा कि हमें किसी sexologist को approach करना चाहिए तो उसका answer यह है कि अगर आपको एक आद बार problem आई suppose आप एक बार परफॉर्म नहीं कर पाए तो यह नहीं है कि आपको किसी तरह की consultation की जुरत है को सकता है second time आप अच्छे से perform कर पाऊ तो थोड़ा सा आप relaxation techniques यूज करिए थोड़ा योगा करिए प्राणा याम करिए अपने आपको relax करिए अगर उसके बाद भी अगर आपको एक ही problem बार बार आती है हर बार ही जब भी आप अपने partner के साथ संबंद बनाते हैं तो उस टाइम आपको problem आ रही है क्या उसके लिए इलाज की जरूरत है या आप मेरी केवल counselling से ही ठीक हो सकते है तो उसके लिए मैं आपको बहुत strongly recommend करूँगा कि one on one मेरे साथ consultation book करिए और अपने सारे सवालों का जवाब पाईए और साथ में अगर treatment की दुरूरत है तो वो भी आपका इतने अच्छे से किया जाएगा क्योंके मेरा 27 साल का experience है मैंने हजारों लोगों को treat किया है और बहुत सारे लोग अपना विवाहिक जीवन सुखी बना पाए हैं मेरे help के साथ अगर आप भी अपने विवाहिक जीवन को सुखी बनाना चाहते हैं तो आज ही आप consultation book करिए और अपनी problem से चुटका रपाईए